नमस्कार and welcome to Study Glows my dear friends. एक बहुत ही दुखद दुर्घटना Gujarat में हुई है। Gujarat में एक boat जो है वो कैप्साइज हो गई, यानी कि डूब गई, पलटी मार गई और इसकी वजह से बहुत सारे बच्चे जो हैं उनकी जान चली गई है। पिकनिक में गए थे ये सारे बच्चे, school picnic में टू बी प्रिसाइज। तो आज की जो हमारी डिस्कशन है ये अवेयरनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, राइट। यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें हुई उनको तो हम देखने ही वाले हैं, क्या स्टेप्स उठाए जा रहे हैं, ये सारी चीज़ों को देखेंगे। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन जो है आज की डिस्कशन का वो यही है दोस्तों कि दुनिया के अलग-अलग देशों में जो बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं boat को लेकर, जो सेफ्टी के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो किए जाते हैं, उनके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। और मेरी आप सभी से एक पर्सनल रिक्वेस्ट है, आप अगर गोवा जाए या फिर किसी भी लेक कहीं पर भी जाए जहां पर boat यूज की जाती है, राइट, तो मेक श्योर अगर आपको life jacket नहीं दिया जा रहा है तो उस boat पे मत चढ़िए, right. No life jacket, don't get on that boat. It is very very important. आपको तैरना आता है, I do appreciate it, right, मुझे भी तैरना आता है, बट then as well अगर मैं किसी भी boat पर, अगर मैं उस boat का पैसेंजर बन रहा हूं तो I will make sure कि वो मुझे life jacket provide करे। और सिर्फ मुझे नहीं, जितने लोग हैं सारे के सारे लोगों को अगर life jacket provide नहीं किया है तो उस boat पर कभी मत जाइए। This is very very important. ये अवेयरनेस जो है वो न होने की वजह से ही ये दुर्घटना जो है वो हुई है। चलिए सबसे पहले हम न्यूज़ के माध्यम से मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ों को देख लेते हैं। तो एक school picnic जो है वो एक ट्रेजेडी में तब्दील हो गई, राइट। 16 लोगों की मृत्यु हुई है दोस्तों, इसमें 14 स्टूडेंट्स थे और 2 teachers थे और अभी भी जो रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो चल रहा है। ये incident जो है वो Vadodara सिटी के नज़दीक का जो एक एरिया है, वहाँ पर एक छोटा सा तालाब है, एक लेक है, यहाँ पर ये boat जो है वो पलटी मार गई, क्योंकि ये बताया जा रहा है कि इस boat में जितनी कैपेसिटी है उससे कई गुना ज़्यादा लोग जो हैं वो इसके ऊपर ऑन बोर्ड, या फिर आप कह सकते हैं कि boat की कैपेसिटी से ज़्यादा पैसेंजर्स जो हैं वो इसमें भरे गए थे और इसकी वजह से ही ये boat जो है वो इम्बैलेंस हो गई और पलटी मार गई। ये जो लेक जहां पर ये ट्रेजेडी हुई है that is Harni lake, और uh, 2 डजन जितने स्टूडेंट्स और ट-, 4 teachers जो हैं वो पिकनिक के लिए गए थे और उसके बाद उन्होंने एक boat राइड ली और एक स्टूडेंट जो है उसको रेस्क्यू किया गया है। अभी भी सर्च ऑपरेशन जो है वो चल रहा है। एज you know के 16 लोगों की तो कंफर्मेशन यहाँ पर मृत्यु हुई है, राइट। और प्राइम मिनिस्टर की ऑफिस से आप सोचिए कि नेशनल लेवल तक की ये बात पहुंच गई। Of course it is a big concern. ये सिर्फ ऐसा नहीं है कि Gujarat में ये ट्रेजेडी हुई है, हमारे देश के अलग-अलग एरियाज में इस प्रकार की अलग-अलग ट्रेजेडीज होती रहती हैं और अनफॉर्चुनेटली ये सारे अलग-अलग incident से हम जो लेसन इसमें से सीखना चाहिए वो नहीं सीखते हैं, that is health and safety. Prime minister की ऑफिस से एक्स ग्रेशिया 2 लाख रुपए की अमाउंट जो है वो अनाउंस की गई है, यानी कि जितने लोगों का यहाँ पर निधन हुआ है तो उनके परिवारजनों को 2 लाख रुपए जो हैं वो पीएमएनआरएफ में से दिए जाएंगे।
और इसके साथ जो लोग इंजर्ड हैं तो उनको पचास हज़ार रुपये जो है वो प्रोवाइड किए जाएँगे। Gujarat सरकार की बात करें तो chief minister of Gujarat Bhupendra भाई पटेल और हर्ष भाई संघवी जो हैं, जो होम मिनिस्टर है Gujarat के, वो भी एसएसजी हॉस्पिटल जो Vadodara में है, जहाँ पर जो इंजर्ड है जिनको रेस्क्यू किया गया तो वहाँ पर उनकी ट्रीटमेंट चल रही है। तो होम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर जो है वो दोनों ये सारे लोगों को जो विक्टिम्स हैं या फिर आप कह सकते हैं ये ट्रेजेडी के जो शिकार बन गए बच्चे जो हैं, तो उनको वो मिलने के लिए भी गए। और Gujarat सरकार ने जिन लोगों का निधन हुआ है उनके परिवारजनों के लिए चार लाख रुपए की अमाउंट जो है वो अनाउंस की है और इंजर्ड के लिए पचास हज़ार रुपए की अमाउंट जो है वो अनाउंस की है। तो नेशनल लेवल पर से दो लाख मिलेंगे, ऊपर से चार लाख रुपए मिलेंगे। Now the thing is dear friends, देखिए हम सब जानते हैं कि इंसान की जान जो है उसकी कोई कीमत नहीं लगा सकते हम, राइट। मेरा एक जो प्रश्न रहता है हमेशा जब भी ये दुर्घटना होती है किसी भी जगह पर, तो एक अच्छी बात है कि सरकार जो है वो एक पैसे प्रोवाइड करती है, राइट, एक प्रकार की हेल्प प्रोवाइड करती है, तो चलो ये अच्छी बात है, I am not against it. लेकिन आप देखिए कि जब इस प्रकार की दुर्घटना होती है उस समय पर हमारे पास पैसे रहते हैं, राइट, इन द सेंस कि उस समय पर सरकार जो है वो पैसे प्रोवाइड करती है। लेकिन I would say कि अगर ये सारे पैसों का इस्तेमाल जो है, एंड इट्स नॉट जस्ट कि ये जो फंड है उसमें से ये पैसों का इस्तेमाल करें, लेकिन ये चीज जो है वो हमें सोचने की जरूरत है। I am not blaming any particular government. जैसे मैंने आपको बताया ये हर एक राज्य में इस प्रकार की ट्रेजेडीज होती रहती हैं, तो यहां पर कोई एक सरकार की बात नहीं है। एज ए नेशन हमें ये चीज सोचने की जरूरत है कि अगर आप सोचेंगे यहां पर एक boat है तो इस boat में अगर 20 लोग बैठ सकते हैं, तो 20 लोगों के लिए अगर life jacket की अगर आप कीमत निकालेंगे ना तो it will be under one lakh rupees. तो ये प्रैक्टिसेस अगर फॉलो की जाती तो आज ये सिचुएशन ना होती। So this is very very you know heart wrenching. Gujarat के चीफ मिनिस्टर साहब जो हैं उन्होंने एक बहुत ही हाई लेवल की इन्वेस्टिगेशन जो है वो भी अनाउंस की है। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो है Vadodara के, वो इस इन्वेस्टिगेशन को हेड करेंगे और सरकार ने 10 दिनों की टाइम लिमिट दी है कि 10 दिनों के अंदर आपको ये रिपोर्ट जो है वो सरकार के हवाले सौंप देना, सबमिट कर देना है। तो बेसिकली इस प्रकार की जब भी कोई इंक्वायरी होती है, हाई लेवल की प्रोब होती है, तो उसमें अलग अलग एंगल से मीन्स क्या क्या चीज़ें हुई थी वो सारी चीज़ें जो हैं वो नोट डाउन की जाती हैं और बेसिकली ये इसलिए नोट डाउन की जाती है ताकि होपफुली फ्यूचर में इस प्रकार की ट्रेजेडीज जो है वो ना हो, राइट। अब बहुत ही क्विकली ये कैसे हुआ उसको क्विकली देख लेते हैं, राइट ना, और क्या क्या इसमें किया जा रहा है। डॉक्टर शीतल मिस्त्री जो है chairman of standing committee Vadodara municipal corporation, उन्होंने एएनआई को न्यूज जो है, एएनआई न्यूज, उनको बताया कि कुछ 35 लोग जो हैं वो boat पर थे, राइट, और boat की कैपेसिटी से ज्यादा। देखिए यहां पर अभी भी कोई एश्योरिटी से बात नहीं हो रही है, राइट, जो प्राइमा फेसी या फिर उनको भी जो पता चला है ऑफिशियल्स और इंपॉर्टेंट जो लोग हैं, तो उनका यह कहना है कि perhaps more than its capacity the boat lost its balance and capsized. Boat जो है अपना बैलेंस गवा चुकी और कैप्साइज्ड यानी कि पलटी मार गई और डूबने लगी, और यहां पर किसी भी प्रकार के सेफ्टी मेजर्स जो है वो नहीं थे। तो इन्वेस्टिगेशन इसकी की जा रही है। Vadodara के district collector A B Gor जो हैं उन्होंने कहा कि 27 जितने बच्चे जो हैं वो इस boat में थे और पूरी कोशिश की जा रही है कि जिन लोगों को अभी भी जो लोग मिसिंग हैं तो उनको ट्रेस करने की, उनको रेस्क्यू करने की पूरी कोशिश जो है वो की जा रही है। उनकी अनफॉर्चुनेटली इतना वक्त हो चुका है तो अब उनकी जो बॉडीज़ हैं उनको ढूंढने की कोशिश जो है वो की जा रही है। अब एक स्टेटमेंट जो ऑपोजिशन पार्टी वाले भी दे रहे हैं, रूलिंग पार्टी वाले भी दे रहे हैं, that is कि whoever is at fault will be punished. देखिए, चलो अब जिसने भी जिनकी चूक है यहाँ पर, जिनकी गलतियां हैं, आपको उनको पनिशमेंट दी जाएगी, ये सारी चीज़ें तो हैं, लेकिन I am more interested in कि अब क्या, कैसे हम ऐसे कुछ स्टेप्स उठाए जिनके माध्यम से फ्यूचर में इस प्रकार की ट्रेजेडीज ना हो। डियर फ्रेंड्स, आगे बढ़े उससे पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात के we have launched Limitless Leadership Program. ये प्रोग्राम मेरे द्वारा ही डिजाइन किया गया है, right. It will unlock your leadership skills. इसके साथ जुड़ी हुई सारी details, for example demo lectures भी आपको Study Glows के मोबाइल ऐप पर मिल जाएंगे। तो अगर इनको इस कोर्स को अवेल नहीं किया है तो आज ही इसको अवेल कर लीजिए। And you can check out my other videos on Curiously Education. अब दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन जो है वो ये है कि दुनिया के अलग अलग देशों में जो सेफ्टी फर्स्ट या फिर boat को लेकर जो लेजर boat है या फिर प्लेजर के लिए जब भी हम boat की राइड लेते हैं तो क्या क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो किया जाता है, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, ताकि हम सब जो है वो एक हमारे अंदर भी अवेयरनेस क्रिएट हो और हम भी दूसरों के अंदर अवेयरनेस क्रिएट कर सके, ताकि इस प्रकार की ट्रेजेडी से हम अपने आप को और हमारे जो प्रियजन हैं उनको बचा सकें। तो नंबर वन जो चीज आती है that is PDFs. PDF वो जो फाइल नहीं है, I am not talking about PDF का मतलब है पर्सनल फ्लोटिंग डिवाइसेस। इनको अमेरिका में पी सॉरी पीएफडी कहा जाता है, right. Personal floating PFDs, not PDF, so my bad. तो ये पीएफडीज कहा जाता है, इनको जनरली हम कहते हैं life jackets, राइट। तो ये एक बहुत ही कॉमन बेस्ट प्रैक्टिस है जो लगभग दुनिया के सारे डेवलप्ड देशों में इसको फॉलो किया जाता है कि अगर आप boat में सवार होते हैं तो you have to wear a life jacket, आपको life jacket पहनना ही है, चाहे वो तालाब में हो चाहे नदी हो, it doesn't matter, आपको पहनना ही है। And this reminds me of Titanic. याद है टाइटैनिक फिल्म हम सबने देखी है, तो टाइटैनिक फिल्म में भी ऐसा था कि जब मीन्स टाइटैनिक की जो ट्रेजेडी हुई वो 1912 में हुई, तो उस समय पर भी life jackets were available, और जब भी ये एक incident हुआ, एक्सीडेंट हुआ, तो तुरंत ही जैसे पानी अंदर आने लगा तो सारे लोगों को life jackets जो है वो प्रोवाइड किए गए थे। तो दो चीजें होती है लाइफ जैकेट से। इनफैक्ट नंबर वन जो चीज है that is कि एक तो आप तैरते रहेंगे, right, even if you can't swim, आप डूबेंगे नहीं, नंबर वन। नंबर टू जो है, आपको हाइपोथर्मिया से, अगर पानी बहुत ही ठंडा है तो उससे थोड़ी आपको प्रोटेक्शन मिल जाएगा। नंबर थ्री is के जो ये life jackets होते हैं ये काफी हाई विजिबिलिटी वाले होते हैं, तो दूर से भी जो रेस्क्यू की बोट्स अगर आएगी तो आपको पहचान पाएगी, आपको देख पाएगी, लोकेट कर पाएगी, उनमें रेडियम्स और ये सारी चीजें होती है। नंबर फोर is के उनमें विसल्स भी होती हैं, राइट, तो आप विसल के माध्यम से भी लोगों का ध्यान जो है वो, रेस्क्यू टीम का ध्यान जो है वो अपनी तरफ आकर्षित कर सकते हैं। तो ये कुछ इसके मल्टीपल बेनिफिट्स होते हैं। दूसरी चीज, जो बोट्स होती हैं उनके मेंटेनेंस को लेकर काफी स्ट्रिक्ट रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं। बेसिकली आपकी जो boat है ये टॉप ऑपरेटिंग कंडीशन में होनी चाहिए, राइट। इसको आपको साफ सुथरी रखनी है, ट्रिपिंग ना हो, कोई you know trip in the sense कि कोई गिर ना जाए, तो ये सारी चीजें, कोई हजार्ड्स ना हो जाए, तो ये सारी चीजें। और इसी के साथ साथ जो मेंटेनेंस के कुछ एसेंशियल्स होते हैं वो सारी चीजों को आपको फॉलो करना है। फिर एनवायरमेंटल अवेयरनेस, अगर आप लोगों को लेकर boat में ट्रैवल कर रहे हैं तो मेक श्योर कि आप वाइल्ड लाइफ को डिस्टर्ब ना करें, आप कूड़ा कचरा यहाँ वहाँ नहीं फेंकेंगे, राइट। तो ये सारी चीज़ों को फॉलो किया जाता है। फिर नेविगेशन और कोलिजन प्रिवेंशन रूल्स रहते हैं कि आपको कितना डिस्टेंस मेंटेन करना है। इसी के साथ कुछ ऐसी सिस्टम्स होती हैं नेविगेशन और दूसरे ऐसे डिवाइसेस होते हैं जिनके माध्यम से आप अपना Location और इसी के साथ अगर कोई इश्यू हो जाता है तो आप अपना Location शेयर कर सकते हैं। जैसे drinking and driving is not allowed, वैसे ही drinking and riding a boat is also not allowed. तो इसको भी काफी ज्यादा स्ट्रिक्टली जो है वो फॉलो किया जाता है। फिर विजुअल डिस्ट्रेस्ड सिग्नल्स, जब भी लोग boat पर जाते हैं तो उनको सेफ्टी के बारे में बताया जाता है। As you can see here, ये जो व्यक्ति है वो सारी चीजों के बारे में इनको एडुकेट कर रहे हैं। तो recreational boats are required to carry visual distress signals for use during periods of reduced visibility. और साउंड प्रोड्यूसिंग डिवाइसेस आपको लेकर जाने हैं, हॉर्न्स हैं और दूसरे ऐसे विसल्स एंड थिंग्स, ताकि अगर ट्रैफिक है या फिर फोगी एनवायरनमेंट है तो उस समय पर आप इसका इस्तेमाल करें। और अगर आपकी boat जो है वो सनसेट से सन सनसेट के बाद और सनराइज से पहले ऑपरेट करती है, या फिर अगर एनवायरनमेंट में चेंजेस हो रहे हैं, राइट, जो रात है वो अगर लंबी है let's say for example, तो आपको नेविगेशन लाइट जो है उनका भी इस्तेमाल करना ही है। तो ये कुछ ऐसी बेसिक चीजें हैं जिनको फॉलो किया जाता है। तो दोस्तों आज इस लेक्चर के माध्यम से एक छोटा सा वादा हम सब अपने आप को करें कि हम कहीं पर भी घूमने के लिए जाएं, राइट, इट डजेंट मैटर अगर पानी पांच फुट भी गहरा है, इट डजेंट मैटर, राइट, तीन फुट भी है, it's okay, it's fine, it doesn't matter. अगर आप पानी में उतर रहे हैं, राइट, अगर आप एक boat राइड पर बैठ रहे हैं तो life jacket अगर नहीं है तो उस boat पर मत बैठिए। This is the most simple thing that we can follow, right. और अगर लेट्स से परिवार में भी कोई यंगस्टर हैं, अगर वो पिकनिक में जा रहे हैं और वहां पर boat राइड इन्वॉल्व है, तो मेक श्योर आप उनको भी क्लियरली बता दीजिए, teachers के साथ, सबके साथ एक कंफर्मेशन ले लीजिए। It will just take one phone call, दो मिनट लगेगी, उनको बता दीजिए, उनको इन्फॉर्म कर दीजिए कि अगर वहां पर life jacket नहीं है तो किसी भी बच्चे को आप वहां पर लेकर मत जाइए, राइट। तो ऐसे कुछ स्टेप्स उठाने से we can avoid this sort of tragedies. क्योंकि देखिए हमारे देश में अवेयरनेस जो है और खास करके हेल्थ एंड सेफ्टी को लेकर जो अवेयरनेस है वो ना के बराबर है। ये ना तो हमें स्कूलों में सिखाया जाता है, राइट, और जो teachers हैं उनको भी अनफॉर्चुनेटली इसके बारे में नहीं पता है। हेल्थ एंड सेफ्टी को लेकर सारे teachers को एजुकेट करने की जरूरत है और इसके साथ साथ teachers के माध्यम से बच्चों को एजुकेट करने की जरूरत है। इसमें बहुत सारी चीजें आ जाती हैं, राइट। फॉर एग्जाम्पल अगर आप कार में ट्रैवल कर रहे हैं तो make sure you wear a seat belt. तो ऐसी छोटी छोटी जो चीजें होती हैं, राइट, बेसिक जैसी चीजें, जैसे मैंने बताया आपको कि life jacket नहीं है तो don't get on the boat. तो ऐसी कुछ चीजें अगर हम सिखा दें बच्चों को तो एक बहुत बड़ा बदलाव और इस प्रकार की बहुत सारी ट्रेजिडीज जो हैं उनसे हम अपने आप को बचा सकते हैं।
जिन लोगों का यहाँ पर निधन हुआ है यू कैन इमेजिन कि उनके परिवारजनों पर क्या बीत रही होगी, अपने छोटे बच्चों को उन्होंने मरते हुए देखा यार सो दिस इज़ अनबेरेबल तो उनके लिए चलो एक छोटी सी दो मिनट की प्रार्थना जो है वो हम कर लें राइट और लेट्स होप कि इस प्रकार के न्यूज़ हमें कभी पढ़ने को ना मिले, कभी हमें डिस्कस करने का मौका ना मिले। Let's hope for that only. Thank you very much for your love and support. God bless you all. जय हिंद।